Hello friends, welcome to our channel Crazy for Entertainment. आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड की एक और नई मूवी दो पति के बारे में, जिसमें लीड रोल में है काजोल, कृति सैनन और शहीर शेख। इसे नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ किया गया है और बहुत टाइम के बाद किसी फीमेल एक्ट्रेस ने डबल रोल किया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टोरी लाइन से। स्टोरी की बात करें तो स्टोरी है दो जुड़वा बहनों की, एक जो बहुत ही सीधी सादी सीता है और एक जो गीता है। है हमारी गीता थोड़ी सी बदल गई है, वो सिर्फ तेज तरार या फिर हाथ पैर चलाने वाली नहीं है, बल्कि अब वो पार्टीज़ करती है, ड्रिंक्स करती है। सीता और गीता एक दूसरे को कुछ खास पसंद नहीं करती है। अब होता ये है कि इसमें हमारा हीरो एंटर मारता है और हमारी गीता को पसंद करने लगता है, उसके साथ अफेयर चलता है, सब कुछ होता है, बट जब शादी करने की बात आती है तब वो हमारी सीता से शादी कर लेता है। अब सीता से शादी हो गई, हमें लगता है कि लव स्टोरी जो थी, वो लव ट्रायंगल जो था वो टूट गया, अब एक नॉर्मल लव स्टोरी दिखाई जाएगी, पर ऐसा नहीं होता। स्टोरी टर्न लेती है डोमेस्टिक वायलेंस में। जैसे ही शादी होती है वैसे ही हमारा जो शाहरुख जैसा हीरो है वो एकदम से शक्ति कपूर बन जाता है और हमारी सीता को परेशान करने लगता है। अब हमारी प्यारी सीधी साधी सीता क्या करेगी, कैसे बचेगी और क्या इस स्टोरी का एंड होगा वो आपको देखना होगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं मूवी के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में। पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में बात करें तो मेरे पास कहने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं है, पर हाँ एक दो पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बता सकती हूँ। फर्स्ट की जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि बहुत टाइम बाद किसी फीमेल लीड एक्ट्रेस को आ, ये अपॉर्चुनिटी मिली है कि वो डबल रोल कर पाए, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सेकंड, इस मूवी का जो टॉपिक लिया गया है वो भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इस तरह की मूवीज़ बहुत ईज़िली हमारी बॉलीवुड में बनाई नहीं जाती, तो ये काफ़ी ब्रेव मूव था कि इस तरह के टॉपिक पे आप मूवी बना रहे हैं। ठीक है, और इस मूवी का सेकंड हाफ जो है वो फर्स्ट हाफ से काफ़ी बेटर था। वो भी ये नहीं कह सकती कि बहुत अच्छा था, बट हाँ फर्स्ट हाफ के कंपैरिजन में सेकंड हाफ बेटर है। शहीर शेख ने अपनी फर्स्ट मूवी में ही एक नेगेटिव कैरेक्टर प्ले किया, जो कि बड़ी बात है, क्योंकि अगर आपके ऊपर एज एन एक्टर नेगेटिव का ठप्पा लग जाए तो फिर आपको पॉजिटिव रोल्स इतनी ईजिली मिलते नहीं है, फिर वो नेगेटिव नेगेटिव में ही जाने लगता है। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है कि हमारे जो एक्टर्स हैं वो नई नई चीज़ें you know try कर रहे हैं, वो सिर्फ एक लवर बॉय या गुड बॉय की इमेज लेकर नहीं जाना चाहते। That's also good. अब बात कर लेते हैं नेगेटिव पॉइंट्स की, तो नेगेटिव पॉइंट्स बहुत सारे हैं। जो स्टोरी uh, को आप बताना चाहते थे वो प्रॉपर तरीके से स्क्रीन पे नहीं आया। आ, एक के बाद एक जो सीन्स थे वो एक दूसरे से कनेक्ट नहीं थे। ऐसा लग रहा था थोड़े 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 सीन्स आपने सब दूर बनाकर आपस में जोड़ दिए और मूवी बना दी, एक दूसरे से रिलेट नहीं कर रहे थे। रिलेट की बात करें तो कई कैरेक्टर्स थे जो इस मूवी में इंट्रोड्यूस किए गए, जिसे देखकर ऐसा लगा कि शायद ये आगे जाकर एक important role you know play करेंगे मूवी में, पर ऐसा कुछ नहीं होता। फॉर एग्जांपल जो आ, हमारे हीरो का बाप है वो बड़ा ही मतलब पावरफुल पर्सन दिखाया गया कि वो डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है, बट अगर वो केस किया भी गया तो वो उसे आराम से बचा लेगा, पर वो एक या दो सीन्स के लिए आते हैं और फिर गायब हो जाते हैं, कुछ कर नहीं पाते। हीरो के दोस्तों को भी दिखाया जाता है कि अगर जेल में डाला जाएगा तो वो तो वो भगा ले जाएंगे या कुछ ना कुछ कुछ तो करते हैं। उनको क्यों लाया गया सेंस ही समझ में नहीं आया। उनका स्क्रीन टाइम बचा लेते तो थोड़ी मूवी कम हो जाती। सेकंड की स्टोरी स्टार्ट जब होती है तो एक ट्विस्ट के साथ होती है, जहाँ पे जो हमारी हीरोइन है वो हीरो पे इल्ज़ाम लगा रही है कि वो उसे मारना चाहता है और हमारा जो हीरो है वो कह रहा है कि नहीं ये झूठ बोल रही है, ऐसा कुछ नहीं है। तो एक सस्पेंस के साथ स्टोरी स्टार्ट होती है और इसी कारण हम सब एज एन ऑडियंस हम उससे जुड़ जाते हैं कि कुछ मज़ा आएगा, कुछ देखने को मिलेगा कि क्या है, कौन सही है कौन गलत है, ये हमें देखना है। ठीक है, तो स्टार्ट ठीक है, आप एक लव ट्रायंगल से स्टार्ट करते हैं तो पहली बात तो वो लव लव ट्रायंगल बहुत ही लंबा खींचा गया, अकॉर्डिंग टू मी इतना लंबा नहीं खींचना चाहिए था। दो बहनों का एंगल इतना दिखाया गया, बचपन से नफ़रत भरी हुई है दोनों के बीच में, स्पेशली जो हमारी गीता है उसके मन में तो बहुत नफ़रत है और बस दो मिनट का एक सीन है और उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है और वो गुड गर्ल बन जाती है कि नहीं मैं अपनी बहन का साथ दूंगी। तो वो बहुत ही अजीब लगता है। ये बताया गया कि हाँ वो बहुत टाइम से मार खा रही है, दुख सह रही है, पर किसी को बोल नहीं रही है। बस ये बोला गया है, दिखाया नहीं गया। दिखाने के टाइम पे सिर्फ आपको एक या दो सीन है जहाँ पे डोमेस्टिक वायलेंस दिखाया जाएगा और कुछ भी नहीं। आप रिलेट ही नहीं कर पाओगे उससे, ना तो आप you know जो कृति का कैरेक्टर है उससे रिलेट कर पाओगे, एज अ वुमन आप रिलेट नहीं कर पाओगे, तो फिर जेंट्स की तो बात ही छोड़ दीजिए। तो वो चीज़ थोड़ी मिसिंग रही यहाँ पे। जिस टॉपिक को आप एक्चुअल में हाईलाइट करना चाहते थे उस टॉपिक को आपने प्रॉपर कवर ही नहीं किया। आप लव स्टोरी में ही रह गए पूरा टाइम और फिर लास्ट में उसे सज़ा दिलवाने में, प्लानिंग प्लॉटिंग में रह गए। तो वो जो बीच का वो जो टाइम था जहाँ पे आपको एक्चुअल में स्टोरी बिल्ड करनी चाहिए थी, उस प्रॉब्लम को एक्चुअल में प्रॉपर तरीके से आपको दिखाना चाहिए था वो ही नहीं कर पाया। क्राइम थ्रिलर में जब कोर्ट के सीन्स आते हैं ना, मुझे पर्सनली बहुत पसंद आता है, क्योंकि वहाँ पे आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, फिर you know twist आते रहते हैं, गवाह से क्रॉस क्वेश्चनिंग्स होती हैं, वो सारी चीज़ें मुझे बहुत पसंद आती है। बट इसमें ये पहली बात तो ये कोर्ट सीन आया और फिर चला गया, पता ही नहीं चला, और कुछ भी क्वेश्चंस हुए और कुछ मज़ा नहीं आया उस सीन में, और ना ही कोई प्रॉपर तरीके से उसे लिखा गया। सेकंड uh, अगर हम बात करें काजोल की, जो कि बहुत बड़ी एक्ट्रेस है, बहुत अच्छी अच्छी मूवीज़ की है उन्होंने, मैं पर्सनली उनको काफ़ी एडमायर करती हूँ, उनकी मूवीज़ मुझे बहुत पसंद आती है, उनकी एक्टिंग मुझे बहुत पसंद आती है। बट अनफॉर्चुनेटली इस मूवी में उनका जो रोल था वो बहुत ही वीक था, उसे बेसिकली लिखा ही बहुत वीक गया था, और अगर लिखा ही कैरेक्टर में ही दम नहीं है तो एक्टर कितना ही कर लेगा। उन्होंने ट्राई किया अपनी ओर से कि एक अच्छा रोल प्ले कर सके, पर उनके कैरेक्टर में, उनके डायलॉग्स में उतना दम ही नहीं था। उनका ओरा जो था वो पुलिस वाला लग ही नहीं रहा था। फॉर एग्जांपल अगर आप मर्दानी मूवी की बात करो तो ranimukherjee ने भी पहली बार पुलिस ऑफिसर का कैरेक्टर किया था, पर वो बहुत कमाल का था। मतलब अगर जब भी ranimukherjee को आप police as an you know Mardaani में देख रहे थे तो आप बस चाह रहे थे कि एक बार इसका और you know जो विलन है उसका आमना सामना हो जाए तो ये विलन को तो ख़त्म ही कर देगी। पर यहाँ पे रानी सॉरी यहाँ पे काजोल खुद इतनी वीक सी लग रही है कि आप बिलीव ही नहीं करोगे कि ये शायद you know कृति को बचा पाएगी इससे, तो वो फील ही नहीं आता पुलिस ऑफिसर वाला। वो अननेसेसरी गालियाँ क्यों देनी यार, मुझे ये नहीं समझ आता। एक तो काजोल के मुंह से वैसे ही वो गालियाँ नहीं समझ में आ रही है, और अगर आप पुलिस हो तो ज़रूरी थोड़ी ना, और आप दिल्ली से दिखा रहे हो तो गाली देनी ही देनी है, नहीं देनी, नहीं जम रहा है सामने वाले के कैरेक्टर के हिसाब से तो मत दो यार, क्या ज़रूरत है फालतू में गालियाँ देने का। रानी ने तो गालियाँ नहीं दी, तब्बू ने तो दृश्यम में कोई गालियाँ नहीं दी, पर उनका कैरेक्टर इतना अच्छा था। एंड जो है वो आप ईज़िली प्रिडिक्ट कर लेंगे, कोई ऐसा बहुत बड़ा नहीं है कि अरे वाह एंड में बिल्कुल आपका माइंड हो गया कि यार क्या हो गया, सस्पेंस था, ये तो हमने सोचा ही नहीं था। बाकी ओवरऑल मुझे ये मूवी कुछ खास पसंद नहीं आई। इसको अगर टाइम से आ, अच्छे you know तरीके से लिखा जाता, प्रॉपर तरीके से डायरेक्ट किया जाता, एक्टर्स और दमदार लिए जाते जो रोल को जस्टिफाई कर पाते प्रॉपर तरीके से, तो आ, शायद इस मूवी को आ, अच्छी तरह से बनाया जा सकता था। आ, कम बजट या फिर ज़्यादा बजट का कोई इशू नहीं है, बजट कई मैटर नहीं करता, आप कम बजट में भी बहुत अच्छी मूवीज़ बना सकते हैं और कई मूवीज़ बनी भी हैं, तो वो वाला इशू नहीं है। बस ये कि इसे प्रॉपर तरीके से एग्जीक्यूट ही नहीं किया गया है। तो मैं इसे पाँच में से दो स्टार ही दूंगी। दो स्टार भी टू बी वेरी ऑनेस्ट बहुत ज़्यादा है इस मूवी के लिए, बट ठीक है, पाँच में से दो स्टार। अगर आप ये मूवी देखना चाहते हैं तो नेटफ्लिक्स पे देख सकते हैं, अदरवाइज़ अगर नहीं देखने का मूड है और कुछ और है आपके पास देखने लायक तो आप वो देख सकते हैं। ठीक है, तो मिलेंगे हम आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।